Well hey guys, hello and welcome to Niti Shiksha and this is Miheer Thakur. और आज की video में हम लोग बात करने वाले हैं टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट के बारे में। आज हम लोग पढ़ेंगे कि हमारे पूरे वर्ल्ड में, ओके, हिस्ट्री से लेकर के अभी तक बहुत सारे टाइप्स जो है वो गवर्नमेंट के देखने को मिले हैं कि बहुत सारे तरीके की सरकारें जो है वो देश के अंदर में बनती हैं और उनके अलग-अलग तरीके होते हैं काम करने के। Basically there are 16 types of the government in the world. Okay, total अगर देखा जाए तो अभी तक 16 बेसिकली टाइप्स है गवर्नमेंट का, जो पूरी दुनिया में, अ, बहुत जगहों पर बहुत सारे देशों में देखा गया है इतिहास से लेकर के अभी तक। जैसे हमारे कंट्री के अंदर में डेमोक्रेटिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट है, चाहे या फिर आप रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट भी कह सकते हो। अब कैसे रिपब्लिक है या डेमोक्रेटिक है, इसको अगर आपको समझना है, ओके, तो इस पे मैंने video बनाया हुआ है जिस पे मैंने बताया हुआ है कि democracy और Direct democracy में क्या अंतर होता है, मतलब कि Representative democracy और Direct democracy, इन दोनों में क्या डिफरेंसेस है, democracy का क्या एक्चुअल मीनिंग होता है, इन सभी चीज़ों को मैंने डिटेल में एक लेक्चर में कवर किया है। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां जा करके देख सकते हो उस video को, वहां से आपके सारे डाउट्स इससे भी क्लियर हो जाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज के video को। सो लेट्स बिगिन। सो जैसा कि मैंने आपको बताया कि टोटल जो गवर्नमेंट का टाइप्स है वो टोटल 16 है। ओके, तो अभी हम लोग एक एक करके सारे गवर्नमेंट को देखेंगे और सारे गवर्नमेंट के काम करने के तरीके को भी, यानी कि वे गवर्नमेंट्स वर्क, वो किस तरीके से जो है कौन सी गवर्नमेंट काम करती है, कौन वहाँ किस गवर्नमेंट में हेड होते हैं स्टेट के, इन सभी चीज़ों को समझेंगे। बात करते हैं पहले टाइप के गवर्नमेंट की, तो ये है हमारा रिपब्लिक टाइप ऑफ गवर्नमेंट, यानी कि रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट। इसमें क्या होता है कि a government whose authority is based, okay, authority is based on citizens vote which are represented by elected or nominal officials chosen in free election. Okay, तो ये आप जान देख करके समझ सकते हो कि ये किस कंट्री के गवर्नमेंट के बारे में बात कर रही है। यानी कि रिपब्लिक जो गवर्नमेंट में होता है, ये इस गवर्नमेंट के अंदर में ये होता है कि जो भी गवर्नमेंट का हेड होगा, जो भी अथॉरिटी होगा, वो चूज़ किया जाएगा इलेक्शन के माध्यम से और उस इलेक्शन को जो है वो सिटीजन्स वोट डाल करके करेंगे और वो वहाँ जा करके सरकार चलाएंगे। ऐसे लोग जहाँ पे भी होंगे, ऐसे टाइप के गवर्नमेंट जो भी होगा उसको रिपब्लिक फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहते हैं। लेकिन democracy में क्या होता है? Okay, democracy means rule of the people. The term today refers to a political system in which the people of their elected representative governs themselves. Means कि democracy में जो भी चीज़ होते हैं, जैसे भी टाइप के लोग जो है वो वहाँ पे शासन करते हैं, वो कौन होते हैं? वो वही लोग होते हैं जो देश की जनता होती है। देश की जनता ही वहाँ जा कर के देश चलाने का काम करती है। ये democracy है। ओके, यहाँ पे कोई भी आपके Representative democracy By the election जो है वो चूज़ होकर के नहीं जाते हैं, वो वहाँ के पीपल ही खुद जो है वो इलेक्ट होते हैं और ख़ुद वहाँ पे एक तरीके से वहाँ जा कर के काम करते हैं। और वो किस तरीके से है वो डिटेल्स में, जैसे कि मैंने पिछले अभी बताया कि किस video में उसी video में मैंने समझाया है कि democracy, direct democracy में वो अगर आप video देखोगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि एक्चुअली जो democracy में कैसे वो जनता के द्वारा वहाँ पे शासन किया जाता है। ओके, थियोक्रेसी, थियोक्रेसी में एक government where priest rule in the name of God और by official who are regarded as divinely guided और consistent with the principle of particular religion. ये ऐसे टाइप का गवर्नमेंट है, जिस कंट्री में ये टाइप का गवर्नमेंट होगा वहाँ पे क्या होगा कि जो गवर्नमेंट होंगे वो एक भगवान या फिर गॉड, जो वहाँ के गॉड होंगे वो एक पर्टिकुलर गॉड के नाम से जो है उस गवर्नमेंट का सारा काम होगा। वो किसी एक पर्सन को डिवाइन रूल मानेंगे, डिवाइन उनके द्वारा जो है वो वहाँ पे सरकार चलाई जाएगी। ऑटोक्रेसी में क्या होता है कि a government control by absolute power, है ना, and in the hand of a single person with minimal restrain on the decision and lack of any mechanism of power popular control. Means यहाँ पे जो है ऑटोक्रेसी में वो एक आदमी के हैंड में जो है वो पावर होती है और वो ही सारे डिसीजंस लेने के लिए अथॉराइज्ड होते हैं और यहाँ पे कोई खास ज़्यादा मैकेनिज्म नहीं होता है। जैसे हमारे कंट्री में प्रोसीजर स्टैब्लिश बाय लॉ यानी कि संसद जो है वो कानून बनाती है, ऐसा ही इस ऑटोक्रेसी में कुछ भी नहीं होता, वो किसी एक पर्सन के हाथ में ही सारे पावर्स दिए जाते हैं। टेक्नोक्रेसी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे a government where scientist and technical expert are in control of the state and where rulers are selected on the basis of their knowledge, skill rather than wealth and power. Technocracy में ऐसे लोग शासन चलाते हैं जो साइंटिस्ट होते हैं या टेक्निकल एक्सपर्ट होते हैं, ओके। और यहाँ पे जो है ये लोग जो है वो चुने जाते हैं सरकार के लिए वो नॉलेज और स्किल के बेसिस पे, ठीक है। यहाँ पे किसी भी तरह का इलेक्शन नहीं होता है और किसी भी तरीके का वेल्दी जो लोग होंगे या पावर होगा उसके बेसिस पे यहाँ पे सरकारें नहीं चुनी जाती हैं। यहाँ पे सिर्फ नॉलेज और स्किल के बेसिस पे जो है वो टेक्नोक्रेसी में सरकार बनती है। फिर आता है फेसिज्म। फेसिज्म में है it is a way of ruling that advocates total control of the people and seek the promote the ancestral and cultural values of eradicate foreign influence. Fascism में ये होता है कि जो पुरानी प्रथाएँ चलती आ रही हैं, जो एंसेस्टर यानी कि हमारे पूर्वजों से मिली हुई है, उसको ही आगे बढ़ाने का काम ये लोग करते हैं, किसी एक पर्टिकुलर कम्युनिटी की हो या फिर पर्टिकुलर रिलीजन की हो ना। और ये ना मतलब कि जो फॉरेन इन्फ्लुएंस होते हैं, चाहे वो वेस्टर्नाइजेशन हो, ग्लोबलाइजेशन हो, किसी और कंट्री से जो कल्चर हमारे कंट्री में इन्फ्लुएंस्ड होकर के आए या इनके कंट्री में इन्फ्लुएंस हुआ, उनको ये लोग इरेडिकेट यानी कि अ, मतलब कि अपने देश से जितना हो सके उतना एलिमिनेट करने की एलिमिनेट करने की कोशिश करते हैं। ये होता है फेसिज्म।
एनार्की का क्या मतलब होता है? Anarchy is a state of absence of law. अब यहाँ पे आपको ठीक समझ में आ रहा है कि एब्सेंस ऑफ लॉ, यहाँ पे लॉ का कोई प्रेजेंस नहीं होता, लॉ नहीं होता यहाँ पे, स्टेट ऑफ लॉलेसनेस है ना, यहाँ पे लॉ नहीं होता है। एंड डिसऑर्डर, और डिसऑर्डर होता है। जैसे कहते हैं ना कि एनार्की हो गई है किसी भी कंट्री का, तो कंट्री में एनार्की का मतलब क्या है कि वहाँ पे लॉ जो है वो पालन नहीं किया जा रहा हो, है ना, एब्सेंस ऑफ लॉ हो गया होगा, ऑर्डर जो है वो disorder, law and order failure हो गया होगा, और गवर्नमेंट जो है वहाँ पे यूजुअली फेलियर ही हो जाती है। ऐसे टाइम को एनार्की गवर्नमेंट कहते हैं। उसके बाद आता है मोनार्की। मोनार्की में क्या है? A government where supreme authority is vested in single and usually hereditary figure such as king and whose power can vary from absolute to none at all. Monarchy का मतलब कि ऐसे आ, सरकार जहाँ पे कोई एक सिंगल आदमी के हाथ में पावर होता है जो कि हेरिडिटरी आता है। हेरिडिटरी यानी कि वंशज पे आता है, जैसे कि मान लीजिए उसके पिताजी, फिर उसके बेटा, फिर उसके बेटा, ऐसे। और ऐसा आप लोग देखेंगे किंग और क्वीन के जो है वो वहाँ पे शासन किए जाते हैं। तो ये होता है मोनार्की, जहाँ पे राजा और रानी के द्वारा किसी भी देश के अंदर शासन किया जाता हो। ऑलिगार्की, ऑलिगार्की में क्या होता है कि rule of the few, it is a form of power structure in which power effectively rest with factions of persons और फैमिलीज। यहाँ पे जो है वो पावर्स किसी पर्सन्स, है ना, कुछ पर्सन, कुछ कुछ पर्सन, यानी कि यहाँ पे देख रहे हो फ्यू दिया हुआ है कि कुछ लोगों द्वारा जो है शासन किया जाता है, चाहे वो कुछ लोग हों या फिर कुछ फैमिलीज। ऐसे अगर कहीं पे कोई शासन हो रही है, किसी सरकार बनाए हुए हैं यहाँ पे कोई लोग, तो उसको ऑलिगार्की फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कहा जाएगा। प्लूटोक्रेसी में क्या होता है कि government ruled by the rich और पावर प्रोवाइडेड बाय वेल्थ, है ना, power provided by wealth, often used to describe a wealthy class ruling a government, often from behind scene, है ना। यहाँ पे क्या होता है प्लूटोक्रेसी में कि वैसे लोग शासन चलाते हैं जो वेल्दी होते हैं, जो ज़्यादा हायर स्टेटस के लोग होते हैं, वैसे जो यहाँ पे हैं लोग शासन चलाते हैं। और ऐसे लोग अगर शासन चलाएं तो वहाँ पे हो जाता है प्लूटोक्रेसी। उसके बाद है ट्रैनी। ट्रैनी में क्या है, गवर्नमेंट और authority of an absolute ruler, है ना, arbitrary exercise of power over subject not requisite for purpose of government approved by law and justice. यहाँ पे क्या है कि एब्सोल्यूट पावर जो है वो रूलर के हाथ में होता है और आर्बिट्ररी एक्सरसाइज होता है पावर का, यानी कि मन माना जो भी मन करे वैसा वहाँ पे जो है वो डिसीजन मेकिंग कर लेते हैं, पॉलिसीज़ लागू कर देते हैं, ऐसा सब कुछ कर देते हैं। और यहाँ पे कोई ज़रूरी नहीं होती है कि वो लॉ और लॉ के द्वारा अप्रूव किया गया हो या फिर जस्टिस की आप मांग कर दे, तो वहाँ पे ये नहीं है। ऐसा अगर कहीं पे हो रहा है तो ये ट्रैनी टाइप ऑफ गवर्नमेंट है। उसके बाद आता है टोटलिटेरियन। यहाँ है कि a totalitarian system is the one in which a single political authority regulates total control over state. यहाँ पे क्या है कि सिंगल पॉलिटिकल अथॉरिटी जो है वो पूरे स्टेट्स को जो है वो गवर्न करती है, चलाती है। That is centralised and dictatorial.
यहाँ पे क्या है कि यहाँ पे डिक्टेटर डिक्टेटरशिप टाइप का गवर्नमेंट होता है और सेंट्रलाइज होता है। यहाँ पे स्टेट्स के हाथ में कोई भी पावर नहीं होती है, पूरा का पूरा पावर जो है वो सेंटर के पास वेस्टेड होता है। फिर आता है फेडरेशन। फेडरेशन में क्या है कि a political organisation characterised by union of small state groups और parties, okay, which are self governed in internal affairs are and are united under the central government. ये जा देख करके आपको USA का गवर्नमेंट याद आ रहा होगा। USA में भी यही होता है कि सेंटर एक होती है जिस जो कि पूरे के साथ यूनियन बना के चलती है और हर स्टेट का अपना अपना जो है वो गवर्नमेंट, अपना अपना सुप्रीम कोर्ट, अपना अपना constitution होता है। तो ये हो जाता है फेडरेशन, ओके। फिर आता है कम्युनिज्म। कम्युनिज्म में क्या है कि as a system of government, communism is a system of government in which the state own and operate industry on behalf of the people. Communism में क्या आता है कि जो सरकारें होती है, जो सरकार होती है वो जितने भी इंडस्ट्री, फैक्ट्रीज, चाहे किसी भी तरीके का जो है प्राइवेट सेक्टर्स है, वो अपने हाथ में ले लेती है और वो वहाँ पे जितने भी लोग हैं वो इक्वालिटी मेंटेन करने के लिए पब्लिक के वेलफेयर्स के ऊपर में वहाँ पे काम करती है। तो इस चीज़ को हम कम्युनिज्म फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट कह सकते हैं। फिर आता है जनता। जनता का क्या है? It refers to a group or coalition that takes control of a state after overthrowing a government. Usually this is done by the military groups. जब ये वहाँ होता है, जब आप अभी रिसेंटली म्यांमार कू का जो आप है वो केस देखे होंगे, वहाँ पे क्या है कि सरकार को हटा दिया जाता है फोर्सफुली और वहाँ पे democracy को हटाने के बाद जो है मिलिट्री शासन करने लगती है। तो ऐसे को जनता या फिर मिलिट्री कू भी आप कह सकते हो। और लास्ट आता है हमारा डिक्टेटरशिप। डिक्टेटरशिप में क्या होता है कि a form of government where the power rests entirely on one person और अ ग्रुप ऑफ पर्सन, है ना, या तो किसी एक पर्सन के पास या फिर कुछ ग्रुप ऑफ पर्सन के पास टोटल पावर अगर होता है। And this rule could be acquired by inheritance और force and is usually oppressive, है ना। यहाँ पे क्या ऑप्रेसिव का मतलब कि प्रताड़ित टाइप का होता है, यहाँ पे कुछ भी अच्छा शासन नहीं होता है, ज़बरदस्ती जो है लोगों के ऊपर जो है वो थोपे जाते हैं शासन को, और ये कुछ एक पर्सन या ग्रुप ऑफ पर्सन के द्वारा देश के अंदर में शासन चलाया जाता है। तो ये सभी टाइप के गवर्नमेंट थे और इनका इस इस तरीके से काम होता है। सो आई होप आपको ये video पसंद आया होगा। अगर video पसंद आए तो चैनल को subscribe करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसी एजुकेशनल वीडियोस मैं जब भी लाऊं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। See you in the next one. Good bye, take care.